हेलो साथियों, welcome to Exampur. Exampur में आप सभी का स्वागत है, हमारे सभी मित्रों का स्वागत है, हमारे सभी भाइयों का और बहनों का स्वागत है। तो सभी लोग आ जाएंगे, क्लास आपकी शुरू हो चुकी है। रोज शाम को शानदार क्लास, मैंने आपको पहले भी कह रखा है कि एकदम जादू क्लास है। जादू क्लास इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि इस क्लास की तैयारी बड़े अच्छे से की जाती है और उसके बाद आपके सामने ये क्लास आती है। इस क्लास में मुझे पूरा भरोसा है कि ये क्लास इतिहास रचेगी अपने समय पर, मतलब जब आप परीक्षा में बैठे होंगे तब। सभी लोग जुड़ जाओ, सभी साथी जुड़ जाओ, इसको एक बार शेयर कर देंगे, सभी लोग इसको एक बार शेयर कर देंगे। मैं भी करता हूं और आप भी इसको एक बार शेयर कर देंगे भाइयों, ठीक है। मैं भी इसको शेयर कर देता हूं और आप लोग भी इसको शेयर कर दीजिए। अभी तो विद्यार्थी पता नहीं कहाँ चले गए, चलिए मैं करता हूं फिर इसको शेयर जहां जहां की जा सकती है, है ना, ताकि आपके मित्र, हमारे मित्र सभी लोग आ जाएं, फिर बाद में ये ना कहें कि सर आपने क्लास बताई नहीं, क्लास करा दिया आपने। तो इसीलिए आप लोग समय पर आ जाए करो, इसलिए क्लास भी समय पर शुरू हो जाती है, बल्कि समय से पहले शुरू हो जाती है। तो इस बात की गंभीरता को समझिए कि समय से पहले क्यों शुरू हो रही है, ताकि एक भी मिनट छूटे ना आपकी। आप लोग देख रहे हैं, आपको मैं बता देता हूं यहाँ पर कि पहला क्वेश्चन क्या है, कुछ इस प्रकार से पहला क्वेश्चन है और ये एसएससी सीएचएसएल मतलब एसएससी के द्वारा ही पूछा गया सवाल है। ये बड़ा अच्छा सवाल है, साइंस का बहुत बेसिक सवाल है कि पूछ रहा है कि जो माचिस की तीली पर जो लगा होता है वो क्या होता है। तो माचिस की तीली पर कौन सा पदार्थ लगा होता है, सोडियम लगा होता है या फिर फास्फोरस होता है, मैग्नीज या कैल्शियम होता है। आपने देखा होगा माचिस की तीली पर कभी रेड रेड कुछ लगा रहता है, उसको हम लोग रगड़ते हैं उस फट्टे से, माचिस का जो कवर होता है उसके साथ, और वो आग लग जाती है, मतलब वो जलने लग जाता है। तो आपको बताना है कि क्या होता है। देखो सोडियम की अगर हम लोग बात करें तो सोडियम तो बेटा ऐसे हवा में रहेगा तो वो अपने आप ही जल जाएगा। इस बात को तो आप लोग जानते हैं ना कि जो सोडियम होता है, जो Na होता है, वो तो हवा के कांटेक्ट में अगर आएगा तो वो अपने आप ही जल जाएगा। लेकिन माचिस की तीली अपने आप नहीं जलती, माचिस की तीली को रगड़ा जाता है, है ना, तब जलती है। तो आपका क्या हो जाएगा कि जो माचिस की तीली पर लगा होता है वो फास्फोरस होता है आपका। फास्फोरस दो तरह के होते हैं, एक रेड भी होता है, एक व्हाइट भी होता है। जो फास्फोरस होता है वो आग, मतलब जो आग है, जो फायर है, इसको बहुत जल्दी पकड़ता है। तो जब आप इसे रगड़ते हैं तो तुरंत जलने लग जाता है। अगले सवाल पर मैं आ जाता हूं। अगला सवाल कह रहा है कि प्रसिद्ध एक पेंटिंग है जिसे सत्यम शिवम सुंदरम की प्रसिद्ध पेंटिंग की रचना किसने की। अब सत्यम शुभम सत्यम शिवम सुंदरम पेंटिंग की अगर बात करें हम लोग तो कहते हैं कि भगवान शिव के सम्मान में इस पेंटिंग को बनाया गया था। किसके? भगवान शिव के सम्मान में।
है ना। तो इस पेंटिंग की अगर यदि मैं बात करूं तो भगवान शिव के सम्मान में, भगवान शिव के सम्मान में इस पेंटिंग को बनाया गया था। अब पूछ आपसे ये रहा है कि इस पेंटिंग को कब, मतलब किसने बनाया। अर्थ सर रीजनिंग की क्लास लेते हैं क्या? अच्छा, रीजनिंग की क्लास भी लीजिए, उसके बाद जीएस की क्लास तुरंत शुरू हो जाती है, तो जीएस की क्लास भी आप लोग लिया करिएगा। अब आपसे पूछ रहा है बेटा कि जो सत्यम शिवम सुंदरम पेंटिंग है वो किसके द्वारा? चार ऑप्शन है, महेंद्र नाथ सिंह, नंद किशोर शर्मा। नंद किशोर शर्मा को कहा जाता है कि भारत में प्रसिद्ध कालीन डिजाइनर हैं नंद किशोर शर्मा। लेकिन यदि मैं यहां पे बात करूं कि सत्यम शिवम सुंदरम जो हमारी पेंटिंग है उसके रचयिता है, उसको, उसको मतलब बनाने वाले शिवनंदन नौटियाल हैं। कौन है? तो आप लोग लिख लेंगे यहां पर शिवनंदन नौटियाल इस पुस्त-, इस पेंटिंग को बनाने वाले हैं। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा यहां पर डी। क्वेश्चन पूछ रहा है कि जो अलबर्नी था इसकी किताब उल हिंद को किस भाषा में लिखा गया था? अलबर्नी की एक किताब थी जिसका नाम था किताब उल हिंद, है ना। तो इस पुस्तक को किस भाषा में लिखा गया ये आप लोगों को बताना है। इस पुस्तक को किस भाषा में लिखा गया है बेटा? चार ऑप्शन है, अरबी है, उर्दू है, फारसी है या फिर तुर्की है। तो अलबर्नी के बारे में बताना है कि अलबर्नी के द्वारा एक पुस्तक लिखी गई थी। अलबर्नी के बारे में कहा जाता है कि यह भौतिक विज्ञान का जानकार था, यह आपका गणित का भी जानकार था, यह आपका खगोल का भी जानकार था, यह आपका नेचुरल साइंस प्राकृतिक विज्ञान का भी जानकार था। तो एक बड़ा विद्वान व्यक्ति था अलबर्नी, जो महमूद गजनबी था, गजनी था, गजनी के दरबार में रहता था। जब गजनी भारत पर कई बार आक्रमण करने आया तब ये कई बार साथ भी आया गजनी के साथ भारत में। और फिर भारत के बारे में इसने तमाम सन 1030 ईस्वी में बहुत सारी चीजों को भारत के बारे में इसने लिखा जो विश्व पटल पर छाई। तो आपको यहां पर आंसर करना है कि कौन सी पुस्तक में। आप लोग बता रहे हैं सर फारसी में, और यहीं पर आपका हो गया क्या बेटा गलत, क्योंकि अलबर्नी की जो पुस्तक है वो आपकी अरबी भाषा में लिखी गई है। किसमें? अरबी भाषा में। ये बात सच है सर, इतनी जल्दी आ, क्यों क्लास स्टार्ट कर देते हो? क्योंकि क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है, मुझे पता है। एक भी सवाल मैं ऐसा नहीं करा रहा जो बहुत आसान है कि राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है या राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है, या फिर मतलब ऐसे आसान सवालों को हम लोग यहाँ पे नहीं कर रहे। इस क्लास का इतना इंपॉर्टेंस है कि मैं क्या ही बताऊं, मेरे पास शब्द नहीं है, इतना इंपॉर्टेंस ये क्लास है। मैं आपको ऐसे ऐसे सवाल इसमें करा रहा हूं कि आपने ये तैयार कर लिए तो आप मान के चलिए कि आप परीक्षा के लिए तैयार हैं और बहुत अच्छे से आप लोग परीक्षा के लिए तैयार हैं। तो अरबी भाषा जो फारसी थी, बाद में जो मुगल कालीन भारत था, है ना, मुगल काल में, मुगल काल में जो मुगल काल की जो दरबारी भाषा थी या इनके जो दरबार की राजकीय भाषा थी वो फारसी थी।
इस बात को आप याद रखेंगे। तो यहाँ तक आप लोग लिख लेंगे कि अरबी आपका राइट आंसर इस पुस्तक के लिए ठीक हो जाएगा। एक अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि प्रसिद्ध चित्रकार राजा रवि वर्मा त्रावणकोर के थे, ये वर्तमान समय में किस राज्य के अंतर्गत है? त्रावणकोर से थे राजा रवि वर्मा। अब राजा रवि वर्मा को भी आप लोग जानते हो कि राजा रवि वर्मा कौन थे। हाँ, राजा रवि वर्मा की यदि हम बात करें तो ये भी एक प्रसिद्ध भारत में पेंटिंग चित्रकार और कई सारी चीजों को लिखने वाले, कई सारी पुस्तकें भी इन्होंने लिखी हैं। तो राजा रवि वर्मा त्रावणकोर के थे, ये वर्तमान में किस राज्य के अंतर्गत आता है? आपको जब मैं पॉलिटी पढ़ा रहा था तो त्रावणकोर के बारे में पढ़ाया था आप लोगों को कि त्रावणकोर का मतलब अब नाम बदलकर क्या कर दिया गया है। तो आप याद रखिएगा कि त्रावणकोर जब 1956 में भारत में पुनर्गठन अधिनियम लागू हुआ तो त्रावणकोर का जो हिस्सा था वो केरल में ही, और केरल फिर इसको नाम दिया गया। तो वर्तमान में ये क्या है बेटा? केरल है, है ना, वर्तमान में केरल है। राजा रवि वर्मा की यदि बात करें तो इनको लॉर्ड कर्जन के द्वारा, है ना, लॉर्ड कर्जन को, कर्जन के द्वारा इन्हें कैसर हिंद स्वर्ण पदक से सम्मानित किया गया था, है ना, कैसर ए हिंद स्वर्ण पदक से सम्मानित किया गया था। इस बात को भी आप याद रखिएगा। ये पूछ सकता है कि राजा रवि वर्मा को कैसर ए हिंद स्वर्ण पदक से किसने सम्मानित किया, तो आप कह दीजिए कर्जन। कर्जन जिस जो कि बंगाल के विभाजन के लिए भारत में सांप्रदायिक का सांप्रदायिकता अर्थात भारत में हिंदू मुसलमानों को बांटने का की जो शुरुआत की थी वो इसी के समय पर हुई थी, कर्जन के समय। इस बात को भी आप याद रखिए। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा कि जो त्रावणकोर है राजा रवि वर्मा इसी त्रावणकोर से थे और त्रावणकोर का वर्तमान में नाम केरल है, इस बात को याद रखेंगे। यदि केरल की मैं राजधानी की बात करूं तो केरल की राजधानी जो आपकी है वो तिरुवनंतपुरम है। केरल के उच्च न्यायालय की बात करूं तो केरल का उच्च न्यायालय आपका कहां पर है? एर्नाकुलम में है। कहां पर है? एर्नाकुलम में है। केरल की भाषा की बात करूं, आधिकारिक भाषा की, तो केरल की आधिकारिक भाषा मलयालम है। केरल के सीएम की बात करूं तो केरल के सीएम पिनराई विजयन है। केरल के गवर्नर की बात करूं तो केरल के जो गवर्नर हैं वो आरिफ मोहम्मद खान है। केरल में अगर हम लोग बात करें तो फसलों के मामले में देखा जाए तो रबर के शीर्ष उत्पादन में आता है, नारियल के शीर्ष तो शीर्ष उत्पादन में आता है और मसालों के उत्पादन के मामले में भी टॉप पर आता है। इस बात को आप याद रखिएगा। केरल से ये सवाल आपके पूछे जाते हैं। केरल की अगर बात करें तो साक्षरता और लिंगानुपात के मामले में भी ये टॉप का राज्य है। केरल स्वास्थ्य नीति आयोग की स्वास्थ्य हेल्थ इंडेक्स में भी ये टॉप करता है, इस बात को आप याद रखेंगे। अगले सवाल पर आ जाता हूं मैं, आपको पूछ रहा है प्रसिद्ध यात्री है ना दुआर्ते बारबोस, है ना दुआर्ते बारबोस, है ना, इन्होंने गलत कर दिया, ठीक है, इन्होंने आंसर ही लिख दिया यहाँ पर टाइपिंग करते हुए। तो प्रसिद्ध एक यात्री था। अब इस क्वेश्चन, ये क्वेश्चन बिल्कुल नया है और आपको जान के हैरानी होगी कि ये क्वेश्चन आपके लिए नया है, लेकिन एसएससी के लिए नया नहीं है। एसएससी इस सवाल को पूछ चुका है, 2013-14 के आसपास इस सवाल को एसएससी पूछ चुका है, तो आपके लिए तो नया है, है ना। जिन बच्चे, हाँ बिल्कुल सही है, पुर्तगाल आंसर हो जाएगा, क्योंकि इसमें लिखा हुआ है कि एक व्यक्ति था जिसका नाम था दुआर्ते बारबोसा, है ना। अब ये दुआर्ते बारबोसा जो है आपका, वो कहाँ से है? पुर्तगाल का एक यात्री है, जो हालांकि इस बात को भी आप याद रखिएगा कि ये भारत आता है। क्या आता है? भारत आता है, तो इस बात को आप याद रखेंगे। अगर सवाल पूछा जाए कि भारत में सबसे पहले कौन आया, तब भी आप याद रखिएगा कि भारत में सबसे पहले पुर्तगाली ही आए थे, चौदह सौ अंठानवे, नाइनटी, फोर्टीन नाइनटी एट, अर्थात चौदह सौ अंठानवे में सबसे पहले भारत में पुर्तगाली ही आए थे। इस बात को भी आपने याद रखना है, ठीक है। पुर्तगाल की अगर हम लोग बात करें तो पुर्तगाल यूरोप की एक कंट्री, यूरोप की एक कंट्री है। मुझे आप में से कोई बता सकता है कि पुर्तगाल की राजधानी क्या है? बहुत आसान है, बहुत आसान है। और आप लोग देख रहे होंगे कि पीईटी की परीक्षा में हर शिफ्ट में एक राजधानी आपसे पूछी गई है ना, हर शिफ्ट में एक राजधानी पूछी गई। तो आप लोग भी मुझे बता दीजिए, क्योंकि आपको इन देशों की राजधानी मुद्रा पता होना चाहिए, क्योंकि ये भारत से संबंधित हैं, ठीक है। तो आपको बताना है कि पुर्तगाल की जो राजधानी है वो कौन सी है, फटाफट से आप लोग बताएंगे। तब तक मैं आगे बढ़ता हूं। हाँ, कालीकट बंदरगाह पर आपका वास्को डी गामा आया था, तो पुर्तगाल की राजधानी एकदम सही आपका लिस्बन हो जाएगी। कहाँ हो जाएगी? लिस्बन इसकी राजधानी, इस बात को आप याद रखेंगे, ठीक है। अगले सवाल पर आ जाता हूं मैं। अगला सवाल है आपके, है ना, आप पुर्तगाल से संबंधित और भी, जैसे गोवा जो आपका है, है ना, गोवा जो आपका है वो गोवा पर 1961 तक पुर्तगाल का ही कब्जा था। पुर्तगाली भारत में रहे हैं, लंबे समय तक रहे हैं, इसीलिए हम हमारी हिंदी भाषा में कुछ पुर्तगाली भी मिक्स हो गई है। जैसे उदाहरण के तौर पर मैं बताऊं, जैसे आप लोग बोलते हैं कि एक कमरा मैंने ले लिया है, विद्यार्थियों के जीवन में तो कमरा कमरा ही चलता रहता है कि तुम्हारे रूम पर कितने लोग रहते हैं, क्या मैं भी आ जाऊं, तुम्हारा कमरा कैसा है, तुम्हारा कमरा कहाँ पे है, तुम कहाँ पे रहते हो, तुम्हारा कमरा कैसा है, कितने रुपए में कमरा है ना। तो जो कमरा शब्द है बेटा, ये भी कोई हिंदी भाषा का शब्द नहीं है कमरा, ये भी आपके पुर्तगाली भाषा का ही शब्द है। लेकिन मैंने कहा कि पुर्तगाल का, फ्रांस का, अंग्रेजों का भारत में बड़ा आना जाना रहा है, लंबे समय तक ये भारत में रहे हैं, तो इनकी भाषा भी हमारी हिंदी में घुसपैठ कर गई है। कई शब्द हमारे, हमें लगते हैं कि हिंदी के हैं, लेकिन वो हिंदी के नहीं है। अगले सवाल पर आ जाते हैं। अगला है, कह रहा है प्रवासी भारतीय दिवस 9 जनवरी को भारत में मनाया जाता है। यह दिवस पहली बार किस वर्ष मनाया गया? बहुत तगड़ा सवाल, बहुत बढ़िया सवाल आपका। हाँ जी भैया, फटाफट से इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग दे दीजिएगा। भारत में 9 जनवरी को प्रवासी दिवस, प्रवासी का मतलब होता है ऐसे भारतीय जो भारत में नहीं रहते, दूसरी जगह विदेशों में रहते हैं ना। तो जब भारत में आते तो कहते हैं कि प्रवासी भारतीय, मतलब ये भारत में लौट रहे हैं। तो आपका क्या हो जाएगा?
तो प्रवासी दिवस, प्रवासी दिवस की यदि बात करें तो भैया यह भारत में प्रति दो वर्षों में सामान्यतः मनाया जाता है, हर साल नहीं मनाया जाता, प्रति दो वर्ष में, इस बात को याद रखिएगा। 9 जनवरी को इसलिए मनाया जाता है क्योंकि 9 जनवरी 1915 को ही महात्मा गांधी जी, कौन? महात्मा गांधी जी, है ना, महात्मा गांधी 9 जनवरी 1915 को महात्मा गांधी भारत लौटे थे। कहां से लौटे थे बेटा? अफ्रीका से, साउथ अफ्रीका से ये भारत आए थे। इस बात को आप याद रखिएगा, ठीक है। तो आपका क्या आंसर हो जाएगा? अब इन्हीं के जन्म दिवस, मतलब इन्हीं के भारत लौटने को भारत में प्रवासी दिवस के रूप में मनाया जाता है और ये मनाया जाता है, इसकी घोषणा अटल बिहारी वाजपेयी साहब के शासनकाल में, ठीक है। तो अटल बिहारी वाजपेयी साहब ने इस दिवस को क्या किया, कह दिया कि भैया प्रवासी दिवस मनाएंगे हम गांधी जी के सम्मान में। तो 2003 से, कब से? 2003 से, इस बात को आप याद रखिएगा, ठीक है, कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। एक और सवाल पूछ रहा हूं मैं यहां से, भारत में जो पंचायती राज दिवस होता है वो कब से मनाया जाता है? पंचायती राज दिवस भारत में कब से मनाया जाता है? ऑप्शन है उन्नीस सौ तिरानवे से, ऑप्शन है उन्नीस सौ पचानवे से, ऑप्शन है उन्नीस सौ अट्ठानवे से, ऑप्शन है 2010 से। तो बता दीजिए, भारत में पंचायती राज दिवस, आप सब जानते हैं कि पंचायती राज दिवस भारत में कौन सी तारीख को? 24 अप्रैल को, लेकिन ये कब से मनाया जाता है? तो ये तो आंसर बिल्कुल ठीक हो जाएगा बेटा, 2003 से हम लोग भारत में क्या मनाते हैं? प्रवासी दिवस मनाते हैं। लेकिन अब सवाल है कि भारत में जो पंचायती राज दिवस है वो कब से मनाया जाता है? 24 अप्रैल को मनाया जाता है, लेकिन हम कब से इसको मना रहे हैं? तो बच्चे कह रहे हैं सर उन्नीस सौ तिरानवे से। गलत बात, 2010 में हमने पहली बार भारत में पंचायती राज दिवस मनाया था। अब भी आप बहुत सारे सवालों को गड़बड़ कर रहे हैं, इन सवालों को गड़बड़ करने से बचिए मेरे भाई। अगला सवाल कह रहा है भारत में किस दिन को राष्ट्रीय स्वैच्छिक रक्तदान दिवस के रूप में मनाया जाता है? अब इसमें हमें तारीख बतानी है। क्या पूछ रहा है? कह रहा है कि भारत में किस दिन को राष्ट्रीय स्वैच्छिक रक्तदान दिवस के रूप में मनाया जाता है। फटाफट से इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कर दीजिए, जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर करेंगे, ठीक है। हाँ जी भैया, क्या मनाया जाता है? तो पूछ रहा है, हाँ 2010 पिछले वाले का एकदम सही है। अब मैंने पूछा है भारत में किस दिन को राष्ट्रीय स्वैच्छिक रक्तदान, है ना, ब्लड डोनेट करने का एक दिवस होता है। ब्लड डोनेट हमें करना चाहिए, इससे हमें क्या मिलता है? एक तो किसी की जान बचती है, और ऐसा नहीं है कि ब्लड डोनेट करने से हमारे शरीर में कुछ खराबी आ जाती है, बिल्कुल नहीं। ये नेचुरल है कि आप अगर ब्लड डोनेट करते हो तो आपके शरीर में ब्लड निर्माण की प्रक्रिया तेज हो जाती है। ये नेचुरल है, ये प्राकृतिक है। तो भगवान भी कहता है, ईश्वर भी कहता है कि आप लोग ब्लड, ब्लड डोनेट करिए, जिसको जरूरत है उसको दीजिए अगर आपके पास है तो, है ना। तो अब आपको बताना है कौन से दिवस, तो आपका हो जाएगा यहां पर 1 अक्टूबर को। कब? 1 अक्टूबर को राष्ट्रीय स्वैच्छिक रक्तदान दिवस मनाया जाता है, इस बात को आप लोग याद रखिएगा। अक्टूबर में होने वाले कुछ दिवस इस प्रकार से हैं, इसको हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। एक हो गया 2 अक्टूबर की यदि मैं बात करूं, कॉपी पर आप लोग लिख लो, सारे महीनों के ऐसे ही कवर करा दूंगा। 2 अक्टूबर को अगर हम लोग बात करें तो आपका विश्व अहिंसा दिवस के रूप में हम लोग मनाते हैं इसको।
है ना, अहिंसा दिवस के रूप में दो अक्टूबर को, और भारत में राष्ट्रीय स्वच्छता दिवस के रूप में भी इसको मनाया जाता है, ठीक है, स्वच्छता दिवस के रूप में भी हम लोग इसको मनाते हैं। इसके बाद आ जाता है आपका पांच अक्टूबर, और पांच अक्टूबर विश्व शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है। पांच अक्टूबर आपका विश्व शिक्षक दिवस, राष्ट्रीय शिक्षक दिवस आपका पांच सितंबर, लेकिन विश्व शिक्षक दिवस आपका पांच अक्टूबर। तो आप याद रखिएगा विश्व शिक्षक दिवस को हम लोग पांच अक्टूबर, ठीक है। इसके साथ आ जाता है आपका आठ अक्टूबर, जो कि अभी पीईटी में पूछा गया था, ठीक है। आठ अक्टूबर, आठ अक्टूबर को है ना वायुसेना दिवस, भारत में एयरफोर्स डे होता है, तो आठ अक्टूबर को क्या हो जाएगा, वायुसेना दिवस हो जाता है। ग्यारह अक्टूबर आ जाता है इसके बाद, और ग्यारह अक्टूबर को यदि मैं बात करूं तो आप याद रखिएगा कि ग्यारह अक्टूबर को हम लोग क्या मनाते हैं, अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस। क्या मनाते हैं, अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस हम लोग ग्यारह अक्टूबर को मनाते हैं, तो इसे भी आप लोग नोट कर लेंगे। इसके बाद पंद्रह अक्टूबर आ जाता है, और पंद्रह अक्टूबर को हम लोग अंतर्राष्ट्रीय विद्यार्थी दिवस मनाते हैं। कब मनाते हैं, अंतर्राष्ट्रीय विद्यार्थी दिवस के रूप में हम लोग इसको मनाते हैं, अंतर्राष्ट्रीय विद्यार्थी दिवस। तो आप लोग इतने अपनी कॉपी पर कर लीजिए, है ना, अपने कॉपी पर ये फटाफट से आप लोग कर लीजिए जो मैंने आप लोगों को यहाँ तक लिखाए हुए हैं, फटाफट से, ठीक है, हाँ लिख लीजिए। हाँ, इसी में एक नौ अक्टूबर होता है जिसमें हम लोग विश्व डाक दिवस मनाते हैं। नौ अक्टूबर विश्व डाक दिवस, लिखो फटाफट से। चलिए, नौ अक्टूबर विश्व डाक दिवस। अब आ जाते हैं सोलह अक्टूबर। सोलह अक्टूबर की अगर मैं बात करूं तो सोलह अक्टूबर आपका विश्व खाद्य दिवस होता है। क्या होता है? विश्व खाद्य दिवस होता है। बीस अक्टूबर की यदि बात करें तो बीस अक्टूबर को विश्व सांख्यिकी दिवस होता है, ठीक है, विश्व सांख्यिकी दिवस, स्टैटिस्टिक है ना, विश्व सांख्यिकी दिवस। तो ये कॉपी पर लिख लो, आगे चलते हैं। आपकी कॉपी पर ये सब अंकित होने चाहिए, दर्ज होने चाहिए। और फिर हम आगे चलते हैं और क्लास में सभी साथियों को, अपने मित्रों को बुला लेंगे। क्लास बहुत इंपॉर्टेंट चल रही है, ठीक है, बहुत महत्वपूर्ण आपकी क्लास चल रही है। तो आपका क्या हो जाएगा, है ना, क्योंकि सोलह अक्टूबर विश्व खाद्य दिवस, एफओए की स्थापना इसी दिन हुई थी। अरे बात समझ में आप लोगों को। अगले सवाल पर आ जाते हैं। अगला सवाल कह रहा है, बढ़िया सवाल है कि ऑल्ट प्लस क्या दबाने से विंडोज 10 में साइन इन स्क्रीन पर आपका पासवर्ड दर्शाता है, है ना। विंडोज 10 जो आपकी होती है कंप्यूटर की, विंडोज 10 में ऑल्ट के बाद क्या दबाएं जिससे आपकी साइन इन स्क्रीन पर आपका पासवर्ड दिखाई देने लगे, तो आपका हो जाएगा यहां पर F8। क्या हो जाएगा? F8 के माध्यम से आप अपनी विंडो 10 पर अगर ऑल्ट के बाद 5 सितंबर को शिक्षक, बेटा 5 सितंबर वो राष्ट्रीय शिक्षक दिवस है, वो राष्ट्रीय शिक्षक दिवस है, इस बात को याद रखेंगे। पांच अक्टूबर अंतर्राष्ट्रीय विश्व का है, तो दोनों में फर्क होता है, आप लोग इस बात को समझो, दोनों में फर्क। जो पांच सितंबर है वो भारत का है, सर्वपल्ली राधाकृष्णन के सम्मान में, और जो पांच अक्टूबर है वो भारत का नहीं है, वो पूरे विश्व का है। आप समझ गए इस बात को, तो आपका एफ एट हो जाएगा इसमें। अगले सवाल पर आ जाते हैं। अगला सवाल कह रहा है कि जो ध्वनि होती है, ध्वनि मतलब जो आपका साउंड होता है, साउंड का मेजरमेंट हम किस में करते हैं। तो फटाफट से आप लोग याद रखिएगा कि जो साउंड होती है, है ना, ध्वनि का माप, है ना, ध्वनि का माप मेजरमेंट हम किस में करते हैं। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है, डेसिबल में करते हैं, एम्पलीफायर होता है, या हर्ट्ज होता है, या फिर आपका ध्वनिकी होता है। तो आपको साउंड अर्थात जो ध्वनि होती है इसको हम किस में नापते हैं, किस में मापते हैं। ध्वनि की तीव्रता क्या है, मतलब कितनी तेज है, उस तेज को मापने के लिए क्या हम लोग डेसिबल का इस्तेमाल करते हैं, जिसको हम डीबी कहते हैं। क्या बोलते हैं, डेसिबल या डीबी। अगर हम ध्वनि की गति की बात करें कि ध्वनि की जो गति है उसे हम मीटर प्रति सेकंड में मापते हैं। किसमें मापते हैं, मीटर प्रति सेकंड में। पिछले साल एसएससी जीडी में यहां से एक सवाल बना था और क्या पूछा था कि ध्वनि निम्नलिखित में से किस माध्यम, मतलब किस में गमन नहीं करती या किस में ध्वनि नहीं चल सकती। तो आप याद रखिएगा कि ध्वनि आपका जो वैक्यूम होता है, स्पेस होता है, उसमें गमन नहीं करती। ध्वनि को आगे बढ़ने के लिए हमेशा एक माध्यम चाहिए, चाहे वो लिक्विड माध्यम हो, चाहे वो आपका एयर हो, चाहे वो आपका ठोस हो, लेकिन उसे एक माध्यम की जरूरत पड़ती है। तो एसएससी जीडी 2021 तीन अक्टूबर तीन दिसंबर के पेपर में आपका पूछा कि ध्वनि जो आपकी होती है वो किस में नहीं चल सकती, तो निर्वात या वैक्यूम या स्पेस या जो खाली जगह होती है उसमें ध्वनि गमन नहीं कर सकती। इस बात को आप याद रखेंगे। अगले सवाल पर आ जाता हूं। कह रहा है कि मानव की जो खोपड़ी होती है, हमारे सवाल हमें यह तो पता है कि इंसान के शरीर में कितने हड्डियां होती हैं, लेकिन यहां पर पूछा गया है कि मानव की खोपड़ी में जो हमारी पूरी खोपड़ी, खोपड़ी का मतलब सिर्फ ये नहीं होता मस्तिष्क, खोपड़ी का मतलब है पूरा ये आपका, है ना। तो आपको बताना है कि मानव की खोपड़ी में हड्डियों का कितने कितनी हड्डियां होती हैं, तो आपका चौदह, आपका अठारह, बाईस, तीस या फिर पच्चीस। तो मानव खोपड़ी में हड्डियों की संख्या आप लोगों को एक बार बतानी और सभी साथियों को क्लास को शेयर कर देना है, क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण आपकी क्लास यहां पर चल रही है। तो आपका क्या हो जाएगा, मानव खोपड़ी में हड्डियों का संग्रह अर्थात आपकी अठारह, बाईस, तीस या फिर पच्चीस, अठारह, बाईस, तीस या फिर पच्चीस। तो आपका आंसर आ रहा है कि सर मानव खोपड़ी की अगर मैं बात करूं तो हड्डियों की संख्या आपकी कितनी होती है, हड्डियों की संख्या होती है बाईस। बाईस की अगर बात करें तो ये दो पार्ट में डिवाइड होती हैं, इसमें एक कपाल हड्डियां होती हैं, कपाल हड्डियों की संख्या आठ होती है, और दूसरा इसमें चेहरे की हड्डियां होती हैं, चेहरे की हड्डियां इसमें चौदह होती हैं और टोटल हो जाती हैं बाईस। तो आप याद रखिएगा कि मानव की खोपड़ी में कुल हड्डियों की संख्या बाईस होती है, जो कि आप आंसर बिल्कुल सही कह रहे हैं। अगले सवाल पर आ जाता हूं।
अगले सवाल पर आने से पहले बहुत सारे बच्चे डिमांड कर रहे थे कि सर मिशन वर्दी से हम लोग नहीं जुड़ पाए हैं, इसीलिए मिशन वर्दी को अब दो दिन आगे और बढ़ाया गया है और अब आपका दो नवंबर तक इस इस बैच को आप लोग परचेज कर सकते हैं। दो नवंबर तक आपने अगर प्री बुक किया है तो एक हजार में और अगर नहीं किया है तो ग्यारह सौ रुपये में आप लोग परचेज कर सकते हैं, ठीक है, है ना। ये बेहद सस्ता है, दो नवंबर तक है। अगर आप दो नवंबर मतलब कल तक इसको परचेज नहीं करते तो ये और महंगा हो जाएगा। ये सिर्फ दो दिन के लिए हमने बढ़ाया आगे आप ही लोगों की डिमांड पर। मिशन वर्दी की क्लासेस आज से शुरू हो गई हैं, इस बात को भी आप याद रखिएगा, ठीक है। आज सबने क्लासेस ली है, जो शेड्यूल था सब उसके अकॉर्डिंग हुआ है, तो आप सभी साथी, क्योंकि एज रिलैक्सेशन भी ज्यादा मिला है तो इस बार गलती नहीं करनी और पढ़ाई कर लेनी है, क्योंकि अगली बार आपको रिलैक्सेशन नहीं मिलेगा, फिर आपके पास ऐसा अवसर भी नहीं होगा कि इन वैकेंसी में आप लोग फॉर्म भर पाए, ठीक है। अगले सवाल पर हम लोग आ जाते हैं। अगला सवाल आपका कह रहा है कि लोकसभा की अध्यक्षता कौन करता है जब अध्यक्ष सदन की बैठक से अनुपस्थित रहता है, है ना। आप लोग बताइएगा कि लोकसभा की अध्यक्षता उस समय कौन करता है जब अध्यक्ष सदन की बैठक से अनुपस्थित रहता है? विरोधी दल का नेता, प्रधानमंत्री या उपाध्यक्ष या उपराष्ट्रपति? तो आप इस सवाल का जवाब कर दीजिए, ठीक है। हाँ जी भैया, हाँ, इस सवाल का आप लोग जवाब कर दीजिए, ठीक है। फटाफट से इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कर देंगे। फिर अगले सेशन, अगले क्वेश्चन पर हम लोग आ जाते हैं कि अगर अध्यक्ष नहीं है, आप सब जानते हैं कि जो लोकसभा होती है मेरे भाइयों, लोकसभा का अनुच्छेद 93 के अनुसार, कौन सा अनुच्छेद है? अनुच्छेद तिरानवे के अनुसार दो पदाधिकारी होते हैं। कौन कौन? एक पदाधिकारी होता है अध्यक्ष, जिसे इंग्लिश में स्पीकर बोलते हैं, क्या बोलते हैं बेटा? स्पीकर बोलते हैं। और एक होता है उपाध्यक्ष, जिसे इंग्लिश में डिप्टी स्पीकर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डिप्टी स्पीकर बोलते हैं, है ना। कौन सा अनुच्छेद है? तिरपन। एसएससी में यही सवाल पूछा गया कि लोकसभा के अध्यक्ष के पद का प्रावधान कौन से अनुच्छेद में है, तो आप कह लीजिए अनुच्छेद तिरपन नहीं तिरानवे, है ना, 93। और एक और सवाल यहां से बन सकता है कि जो अध्यक्ष होता है उसका वेतन कितना होता है, तो आप याद रखिए इस अध्यक्ष का वेतन चार लाख रुपए महीने है वर्तमान में। कितना है? चार लाख रुपए महीने अध्यक्ष का वेतन है, इसको भी आप याद रखेंगे। और अगर किसी दिन अध्यक्ष अनुपस्थित है तो उस दिन लोकसभा की कार्यवाही का संचालन उपाध्यक्ष करता है। आप समझ गए बात को? तो उस दिन लोकसभा की कार्यवाही का संचालन उपाध्यक्ष करता है, आप एकदम नोट कर लीजिए। उसी प्रकार से जैसे राज्यसभा में अगर सभापति नहीं आया तो उपसभापति करेगा। कौन करेगा? उपसभापति करेगा, ठीक है, है ना। सभापति का वेतन भी चार लाख रुपए होता है प्रति महीने। इसके बारे में अनुच्छेद 89 में है। अब मैं एक सवाल यहां से पूछूंगा जो कि आपसे पूछना बनता है कि जो अध्यक्ष होते हैं उनको कौन नियुक्त करता है। ऑप्शन है आपके पास, राष्ट्रपति नियुक्त करते हैं उनको, है ना, या उनको प्रधानमंत्री नियुक्त करते हैं, या उनको उपराष्ट्रपति नियुक्त करते हैं, है ना। उपराष्ट्रपति मतलब वाइस प्रेसिडेंट, या सीजेआई की सिफारिश पर या सीजेआई की सिफारिश पर राष्ट्रपति करते हैं, सिफारिश पर राष्ट्रपति करते हैं। तो आप मुझे बता दीजिए कि जो लोकसभा के स्पीकर होते हैं उनको नियुक्त कौन करता है? बहुत बढ़िया सवाल है आप लोगों से, बताइएगा सर आप। हाँ, खोपड़ी का प्रकार कुछ छोड़ दिए हैं। अरे तो खोपड़ी पढ़ाऊं क्या, इधर आ जाओ। हाँ, हड्डियां बता दी मैंने आपको। अब इससे सवाल पूछा मैंने, अध्यक्ष को कौन नियुक्त करता है? कोई भी आंसर नहीं दे रहा। हाँ, चार लाख रुपए हर महीने। आंसर आ रहा है राष्ट्रपति, बिल्कुल गलत है, इनमें से कोई भी नहीं होगा और ये कम बच्चों का जवाब है। लोकसभा का जो स्पीकर होता है उसकी नियुक्ति नहीं होती, उसको नियुक्त नहीं किया जाता मेरे भाई, उसका चयन किया जाता है लोकसभा के सदस्यों में से ही, अर्थात लोकसभा के सदस्य, है ना, लोकसभा के सदस्य इसका चुनाव करते हैं। लोकसभा के सदस्य, ना तो राष्ट्रपति करता है इसको अपॉइंट, ना प्रधानमंत्री, ना ये, ना कोई भी नहीं, है ना। तो आपका आंसर नन ऑफ these था, है ना, तो लेकिन आपने बताया नहीं। अगले सवाल पर आ जाते हैं। अगला कह रहा है कि बिहार निम्नलिखित में से किस राज्य के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता? बिहार भारत का एक राज्य है, है ना, क्या है? बिहार भारत का एक राज्य है जिसका इतिहास बहुत गौरवशाली है। पुराने समय पर नालंदा से लेकर वैशाली से लेकर बोधगया से लेकर मगध से लेकर सब कुछ यही था। बहुत स्ट्रांग इतिहास है, बहुत गौरवशाली इतिहास है बिहार का, हमारे भारत का गौरव रहा है इतिहास, सॉरी बिहार पुराने समय में। तो अब आपसे पूछ रहा है कि बिहार जो आपका है किस राज्य के साथ सीमा साझा नहीं करता? तो मैं आपको बता देता हूं, बिहार तीन राज्यों के साथ सीमा साझा करता है और एक देश के साथ सीमा साझा करता है। तीन राज्यों में आपका उत्तर प्रदेश है, आपका झारखंड है और आपका पश्चिम बंगाल है। आ रही बात समझ में, है ना, कोई दिक्कत आपको नहीं है। जो बिहार आपका है वो तीन राज्यों के साथ सीमा साझा करता है, एक यूपी के साथ, एक झारखंड के साथ, एक वेस्ट बंगाल के साथ, है ना। और अगर मैं बात करूं एक देश कौन सा है तो आप याद रखिएगा नेपाल के साथ, ठीक है। अगर बिहार की बात करें तो बिहार में जो विधानसभा सीटों की संख्या है, विधानसभा सीटों की जो संख्या है वो 243 अर्थात 243 है, इसको आप याद रखेंगे। बिहार में जो हाई कोर्ट है इसका वो पटना में ही है हाई कोर्ट, 1916 में यहाँ का हाई कोर्ट बना था, इस बात को याद रखिएगा। बिहार के सीएम वर्तमान में नीतीश कुमार हैं, कौन है? नीतीश कुमार हैं। और याद रखिएगा कि बिहार के वर्तमान में गवर्नर फागू चौहान हैं, कौन है? फागू चौहान है, है ना। बिहार में विधानसभा की सीटों की संख्या कितनी है, कोई मुझे बताएगा? 40 है। अगले सवाल पर आ जाता हूं, तो 243 यहां पर विधानसभा की सीटें हैं, लोकसभा की सीटों की संख्या यहां पर 40 है। लोकसभा की कितनी सीटें हैं? 40 लोकसभा की सीटें हैं। फिर से एक बार बता रहा हूं, अगला क्वेश्चन है, कह रहा है इग्नाइटेड माइंड्स पुस्तक के लेखक कौन है? एक पुस्तक है जिसका नाम है इग्नाइटेड माइंड्स, है ना। इग्नाइटेड माइंड्स के पुस्तक के लेखक कौन है? तो आपका क्या हो जाएगा? अनीता देसाई, एपीजे अब्दुल कलाम, अमृता प्रीतम या फिर अनल अनिल पद्मनाभन। तो आपको बताना है कि जो एक पुस्तक है, कौन सी पुस्तक है मेरे भाई? इग्नाइटेड माइंड्स। तो इग्नाइटेड माइंड्स के पुस्तक आप लोगों का आंसर आ गया है एपीजे अब्दुल कलाम, एकदम सही है, है ना। विंग्स ऑफ फायर जैसे पुस्तक के लेखक हैं। इंडिया 2020 मतलब जो विजन है भारत का 2020 का लेकर, उस पर उन्होंने पुस्तक लिखी थी। तो कई सारी पुस्तकों को एपीजे अब्दुल कलाम साहब की बात करें तो 2002 से लेकर 2007 तक भारत के राष्ट्रपति रहे थे, है ना, भारत के राष्ट्रपति रहे थे। इस बात को आप याद रखिएगा। आमतौर पर ऐसा कम ही होता है कि कोई व्यक्ति ना सांसद रहा हो, ना मंत्री रहा हो, ना प्रधानमंत्री रहा हो, है ना, या ना किसी राज्य का राज्यपाल रहा हो और सीधे राष्ट्रपति बन जाए, या उपरा ना उपराष्ट्रपति रहा हो और सीधे राष्ट्रपति बन जाए, क्योंकि ज्यादातर हमारे राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति पहले से किसी न किसी पद पर रहे थे। लेकिन एपीजे अब्दुल कलाम साहब उससे पहले भी किसी पद पर नहीं थे और राष्ट्रपति से रिटायर होने के बाद भी उन्होंने कोई पद नहीं लिया। वैसे आमतौर पर रिटायर होने के बाद तो किसी पद पर कोई नहीं जाता, लेकिन उससे पहले भी ये किसी पद पर नहीं थे। यह मद्रास के एक विश्व सॉरी तमिलनाडु के एक विश्वविद्यालय में उस समय पढ़ाते थे। इनके पास सीधे फोन आया, पढ़ाते थे, पढ़ाने का काम करते थे। और भारत सरकार के हालांकि परमाणु से परमाणु अर्थात एटॉमिक से एटॉमिक से संबंधित जो कुछ मामले थे उनमें सलाहकार जरूर थे भारत सरकार के, भारत सरकार के लिए काम करते थे। इस बात को आप याद रखेंगे। इनको भारत में मिसाइल मैन कहा जाता है, है ना, इनको भारत में मिसाइल मैन कहा जाता है, लेकिन किसी संवैधानिक पद पर ये पहले से नहीं थे और भारत के राष्ट्रपति बने 2002 से लेकर 2007 तक, है ना। 2015 में इनका निधन हो गया, 2015 में इनका निधन हो गया, इस बात को आप याद रखेंगे, ठीक है। अगले सवाल पर आ जाते हैं, तो इस पुस्तक के लेखक आपके कौन हो जाएंगे? बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन है, डेविस कप 2021 का फाइनल किसने जीता? पहले तो आपको पता होना चाहिए कि डेविस कप जो आपका है वो है क्या। तो डेविस कप टेनिस का एक टूर्नामेंट है। किसका है बेटा? टेनिस का एक अंतरराष्ट्रीय टूर्नामेंट है, ठीक है, टेनिस का अंतरराष्ट्रीय टूर्नामेंट, ठीक है। डेविस कप जो आपका है वो टेनिस का अंतरराष्ट्रीय टूर्नामेंट है, इसको आप लिख लेंगे, है ना। अब इसको जीता किसने? याद रखिएगा कि 2021 का जो डेविस कप था वो रूस ने, है ना, रूस ने किसको हराया? क्रोएशिया को हराया। किसको हराया? क्रोएशिया को हराकर ये टूर्नामेंट जीत लिया। तो आप फिर से याद रखिएगा कि जो आपका डेविस कप है ये डेविस कप टेनिस का अंतर्राष्ट्रीय टूर्नामेंट है। याद रखिएगा कि ये पुरुषों का, इसमें महिलाएं भाग नहीं लेती है ना। दूसरी बात, दूसरी बात क्या है कि 2021 का जो डेविस कप था वो रूस ने क्रोएशिया को हराकर जीता। रूस के खिलाड़ी थे डेनियल मेदवेदेव। कौन थे? डेनियल मेदवेदेव। तो आपको यह भी याद रखना है, ठीक है। डेनियल मेदवेदेव रूस के खिलाड़ी थे, इनके नेतृत्व में, है ना, मेदेवदेव, इनकी वजह से रूस ने ये आपका जीत लिया। अगर इस कप की बात करें तो कहते हैं कि वर्ष 1900 में इस कप का की शुरुआत हुई थी, है ना। हालांकि इस कप का जो आयोजक होता है वो इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन होता है। कौन होता है? आईटीएफ होता है, इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन। अगर आपसे सवाल पूछा जाए कि इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन की स्थापना कब हुई, तो आप याद रखिएगा कि जैसे आईसीसी होता है क्रिकेट का, वैसे ही टेनिस के लिए इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन होता है, आईटीएफ जिसे बोलते हैं। तो आईटीएफ की स्थापना 1913 में हुई है। इसका हेडक्वार्टर आईटीएफ का कहां पर है? लंदन में इसका हेडक्वार्टर है। लंदन अर्थात आपका ब्रिटेन में क्या हो जाएगा बेटा, इसका हेडक्वार्टर हो जाएगा। इतनी सारी जानकारी और आंसर यहां पर रूस ठीक है, तो आप इसको नोट कर लीजिए फटाफट से। फिर अगले सवाल पर हम लोग चलते हैं। हाँ जी भैया, सॉरी, स्थापना की जगह, माफी चाहूंगा, आप स्थापना की जगह यहां पर लिख लेंगे कि स्थापना की जगह जो है आपका है, मतलब स्थापित कहां पर हुआ था, तो स्थापित लिख लेंगे आप लोग कहां पर बेटा, आ, <clears throat> London, ठीक है, लिखो जल्दी से फटाफट से। हाँ चलिए, और यहीं पर इसका क्या है, हेडक्वार्टर। अगले सवाल पर आ जाते हैं। हेडक्वार्टर जो लोग बता रहे हैं कुछ अलग अलग, सबका गलत हो जाएगा, इस बात को आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। अगले सवाल पर आ जाते हैं। कह रहा है कौन से साम्राज्य की स्थापना संगम, है ना, राजकुमार हरिहर, ना, संगम वंश के राजकुमार हरिहर और बुक्का ने की थी। तो आपको बताना है मालवा का, विजयनगर का, बहमनी या फिर आपका बंगाल का। तो फटाफट से इस प्रश्न का आंसर भी आप लोग कर दीजिए कि आपका क्या यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा। और आप सभी से निवेदन है कि क्लास को एक बार जरूर शेयर करेंगे अपने मित्रों के साथ, क्योंकि क्लास आपकी जबरदस्त और धुआंधार चलती है और डेली रात को नौ बजे आपकी क्लास चलती है। जल्दी बताइए भैया, आंसर आपसे पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है कि जो साम्राज्य है कौन से साम्राज्य की स्थापना हरिहर और बुक्का के द्वारा की गई थी। तो आपका क्या हो जाएगा, विजयनगर साम्राज्य, है ना, क्या हो जाएगा, विजयनगर साम्राज्य। अगर सवाल किया जाए कि विजयनगर साम्राज्य की जो स्थापना है वो कब की गई, तो आप याद रखिएगा कि 1336 में एक नदी है जिसे तुंगभद्रा नदी कहते हैं, तुंगभद्रा नदी के किनारे विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की गई थी। हालांकि यहाँ पर अन्य वंशों की बात करें तो यहाँ पर फिर कई वंशों ने शासन किया, जैसे आपका सालुब वंश था, जैसे आपका संगम वंश था, जैसे आपका तुलुब वंश था। अब यहां से पता है क्या सवाल बनेगा कि निम्नलिखित में से कौन सा एक वंश विजयनगर साम्राज्य से संबंधित नहीं है। तो यहां पर लगभग चार वंशों ने शासन किया, एक संगम वंश आपका, फिर सालुब वंश आपका, एक तुलुब वंश आपका और एक अरावीडु वंश। कौन सा हो जाएगा, अरावीडु वंश, है ना। तो आप लोग इसको याद रखेंगे। तो क्या हो जाएगा, सालुब, संगम, तुलुब और अरावीडु वंशों ने यहां पर शासन किया था। 1336 में हरिहर और बुक्का नाम के दो भाइयों ने इसकी स्थापना की थी। इस बात को भी आप सभी साथी यहां पर मेरे विद्यार्थी याद रखेंगे। फिर हम लोग आगे चलते हैं, ठीक है।
हाँ जी, यहाँ तक कोई दिक्कत आपको नहीं है, आराम आराम से ही चल रहे हैं, है ना, आराम आराम से ही हम लोग चल रहे हैं और आप सभी साथी यहाँ पर क्लास को शेयर जरूर कर देंगे, ठीक है। अब मैं अगर बात करूं कि 1336 से ये कब तक रहा था, क्योंकि इस प्रकार इस प्रकार का भी सवाल पूछा जाता है, तो याद रखिए 1336 से लेकर लगभग 16वीं सदी तक गया ये, है ना, कई मतलब कई सदियों तक, तो 16वीं सदी तक अर्थात लगभग 1580 तक ये अस्तित्व में रहा। इस बात को आप याद रखेंगे क्योंकि इस पर लगभग चार वंशों के शासकों ने शासन किया, सालुव, तुलुव, संगम और अराबीडू। इस बात को आप लोग याद रखिए। चलिए अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं हम लोग, और अगला क्वेश्चन, हाँ एक बार यहां से भी कभी कभी सवाल पूछ लिया जाता है <coughs> कि बहमनी की स्थापना कि, किसने की थी, तो एक व्यक्ति था जिसको हसन गंगू के नाम से जानते थे, तो हसन गंगू ने किसकी बहमनी की? अगले सवाल पर कराए, what is the theme of eighth international yoga day in 2022? बहुत बढ़िया सवाल। आठवां अंतरराष्ट्रीय योग दिवस जो हमारा है 2022 में आठवां हुआ। क्यों? क्योंकि सुनो इधर 2014 में घोषणा की आपका जो यूनाइटेड जनरल असेंबली है, संयुक्त राष्ट्र महासभा है, और 2015 से 21 जून 2015 से ये आपका मनाया जाता है। तो 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, है ना, 20, 21 और 22, तो 6 ये और 2 21 22, तो आठवां हो जाता है मेरे भाई। तो आपसे पूछा जा रहा है कि 2022 में जो आठवां अंतरराष्ट्रीय योग दिवस था इसकी थीम क्या थी, तो क्या हो जाएगा, है ना, इसकी थीम आप लोगों को बताना है कि क्या थी थीम। कोई नहीं बता रहा, थीम नहीं बता रहा बेटा। डी ऑप्शन बिल्कुल सही। थीम थी इसकी मानवता के लिए योग। इस बात को आप याद रखना। हर साल 21 फरवरी को भारत में, सॉरी 21 जून को, 21 जून को न केवल भारत में बल्कि दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है। इसको भारत ने नहीं बल्कि आपका जन, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली, संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा घोषित किया गया है। 2015 से इसे मनाया जा रहा है, है ना। इस बार की जो थीम थी, इस बात को याद रखिए, मानवता के लिए योग। और इससे पहले जो थीम थी उस समय कोविड का बड़ा प्रकोप था, और उस समय जो थीम थी वो थी योगा फॉर वेलनेस। क्या थी? तो 2021 में जो थीम थी आपकी, याद रखिएगा, योगा फॉर वेलनेस, ठीक है, योगा फॉर वेलनेस, ठीक है। तो 2021 की अगले सवाल पर आ जाते हैं। ये जो थीम है मानवता के लिए योग, ये भारत के आयुष मंत्रालय के द्वारा निर्धारित की गई थी। किसके द्वारा? भारत के आयुष मंत्रालय के द्वारा। इस बात को भी आप लोग नोट कर लेंगे। एक एक चीज को बड़े बढ़िया से मैं आप लोगों को करा रहा हूं ताकि आप दिक्कत में न फंसे परीक्षा के समय, है ना। वैदिक आर्यों द्वारा किस देवता की पूजा इसमें से नहीं की जाती है? बहुत बढ़िया सवाल है। हमारे देश के जो वैदिक आर्य हैं उनमें वो इनमें से किस देश की पूजा नहीं, मतलब किस देवता की पूजा नहीं करते हैं? तो फटाफट से इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कर देंगे कि वो इनमें से किस देवता की पूजा बेटा नहीं करते। अगर हम वैदिक आर्यों की बात करें तो वो किसकी पूजा करते हैं? देखो वो इंद्र की पूजा करेंगे, वो सूर्य की पूजा करेंगे, वो अग्नि की पूजा करेंगे, वो वरुण की पूजा करेंगे, वो मारुत अर्थात हवा की पूजा करेंगे, और वो मतलब हवा की पूजा करेंगे कई सारे लोगों की, वो वरुण की पूजा करेंगे, वो अरुण की पूजा करेंगे, वो यम की पूजा करेंगे, वो पृथ्वी की पूजा करेंगे, लेकिन वो पशुपति की पूजा नहीं करते हैं, है ना, पशुपति की पूजा नहीं करते हैं। तो आंसर आपका यहां पर डी होगा। अगले सवाल पर, हवा की तो करते हैं, मारुत की तो करते हैं, पशुपति की नहीं करते। कह रहा है कि इनमें से कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी की ओर बहती है, अर्थात ऐसी कौन सी नदी है जो बंगाल की खाड़ी में जाती है। देखो बंगाल की खाड़ी में यदि हम बात करें तो आपकी ब्रह्मपुत्र है, है ना, आपकी गंगा है, क्या है, गंगा है, आपकी गोदावरी है, क्या है, गोदावरी है, आपकी कृष्णा है, है ना, कृष्णा है आपकी, आपकी कावेरी है, महानदी है, ये सब की सब नदियां बंगाल की खाड़ी की तरफ जाती हैं। इस बात को आप याद रखेंगे। सारी की सारी नदियां किधर जाती हैं बेटा? बंगाल की खाड़ी की तरफ जाती हैं। लेकिन आपकी लूनी नदी, आपकी तापी नदी, आपकी नर्मदा नदी, ये उल्टी बहती हैं, है ना, ये किधर जाएंगी? इधर आपकी जाएंगी। तो इस बात को आप याद रखिएगा। गोदावरी आपके बंगाल की खाड़ी में जाएगी। गोदावरी को दक्षिण भारत की गंगा भी कहते हैं, है ना, दक्षिण भारत की गंगा। दक्षिण भारत में ये सबसे लंबी नदी के तौर पर भी जानी जाती है गोदावरी। इस बात को आप याद रखेंगे। अगले सवाल पर जाता हूं। अगला सवाल कह रहा है कि एशियाई हाथी का वैज्ञानिक नाम क्या होता है? एशियाई हाथी जो आपका है उसका वैज्ञानिक नाम बेटा क्या है? तो फटाफट से इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कर दीजिए। एशियाई हाथी का अगर मैं पैंथेरा टिग्रिस की बात करूं तो ये बाघ का आपका नाम है। किसका है? बाघ का नाम है। पैंथेरा लियो की बात करूं तो ये आपके शेर का वैज्ञानिक नाम है, ठीक है। एलिफस मैक्सिमम मैक्सिमस की बात करें तो ये आपका एशियाई हाथी का नाम है। अगर मैं बात करूं हिप्पोपोटेमस एम्फीबियस तो ये आपका दरियाई घोड़ा जो होता है उसका वैज्ञानिक नाम है। किसका है? दरियाई घोड़ा। एसएससी जीडी में repeated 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 आपका एक वैज्ञानिक नाम पूछा जाता है। बंदर का पूछ ले, मोर का पूछ ले, हाथी का पूछ ले, शेर का पूछ ले, बाघ का पूछ ले, किसी का भी पूछ सकता है। तो मैं यहां पर उनको भी आपका कवर करा रहा हूं। तो दरियाई घोड़ा का आपका क्या हो जाएगा? एम्फीबियस। मैक्सिमस आपका एशियाई हाथी, पैंथेरा लियो आपका शेर और पैंथेरा टिग्रिस आपका बांध। तो इसको नोट कर लो कॉपी पर। अगले सवाल पर आ जाता हूं मैं। अगला कह रहा है कि गणतंत्र दिवस परेड 2022 की सर्वश्रेष्ठ राज्य झांकी के रूप में किस राज्य को चुना गया? आप सब जानते हैं कि हमारे यहाँ पर 26 जनवरी को है ना हर साल गणतंत्र दिवस परेड की जाती है। इस परेड में राज्यों को जिसकी, जिस राज्य की सबसे अच्छी झांकी होती है उस राज्य को पुरस्कार दिया जाता है। और दूसरा, भारत के जो मार्चिंग दल होते हैं, मार्चिंग दल का मतलब होता है कि जैसे नेवी अपना मार्च करती है, एयरफोर्स अपना मार्च करता है, थल सेना अपना मार्च करता है, बीएसएफ अपना मार्च करेगा, तो ये सभी के सभी अपनी अपनी मार्च निकालते हैं। मार्च मतलब सैनिकों की एक टुकड़ी होती है जो अपने मार्च दिखाती है, जिसकी सबसे अच्छी मार्च होती है तो उसको पुरस्कार दिया जाता है। तो अगर राज्यों की बात करें तो राज्यों में यूपी को यह सम्मान मिला। किसको? यूपी को सम्मान मिला। और अगर मार्चिंग दल की बात करें तो भारत की जो नेवी है, नौसेना है, है ना, क्या है, भारत की जो नौसेना है, नेवी है, उसको मार्चिंग दल का पुरस्कार मिला। तो फिर से समझो आप लोग, अगर मार्चिंग दल का पुरस्कार की बात करें तो नौसेना को, अगर हम लोग राज्य की बात करें तो यूपी को। यूपी की जो झांकी थी वो आपके ओडीओपी और काशी विश्वनाथ की थीम पर आधारित थी, है ना। काशी विश्वनाथ मंदिर जो आपका है उस पर आधारित थी, तो इस बात को आप याद रखेंगे। तो उत्तर प्रदेश को ये झांकी, उत्तर प्रदेश को गणतंत्र दिवस 2022 पर सम्मानित किया गया, इस बात को आप सभी साथी यहां पर याद रखेंगे। अगले सवाल पर आ जाता हूं। अगला सवाल कह रहा है कि एम के स्टालिन मई 2021 में तमिलनाडु के कौन से नंबर के मुख्यमंत्री? देख रहे हो कंटेंट का लेवल आप लोगों का, कंटेंट का लेवल नहीं पूछा कि तमिलनाडु के मुख्यमंत्री कौन है, आसान सवाल हो जाएगा, आप लोग बता देंगे। सवाल इस प्रकार से भी बन सकता है। तो एम के स्टालिन मई 2021 में तमिलनाडु के कौन से नंबर के मुख्यमंत्री बने? चार ऑप्शन है, पांचवा, छठा, सातवां और आठवां। एम के स्टालिन की यदि मैं बात करूं तो पिछले साल मई 2021 में वो यहाँ के क्या बने हैं, मुख्यमंत्री बने हैं। अगर मैं बात करूं तो उन्होंने कांग्रेस के साथ, उनकी पार्टी है डीएमके, डीएमके का गठबंधन था कांग्रेस के साथ, और इसमें उन्होंने इसमें उन्होंने एआईडीएमके और बीजेपी के गठबंधन को पराजित किया, एकदम सुपड़ा साफ कर दिया, है ना। सुपड़ा साफ मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि उन्होंने यहां पर कितनी सीटें जीत ली, उन्होंने यहां पर जो सीटें जीती बेटा उनकी संख्या थी एक सौ उनसठ। आ रही बात समझ में? 234 टोटल सीटें तमिलनाडु में, उसमें से एक सौ उनसठ सीटें या जो आपका डीएमके और कांग्रेस का गठबंधन है उसने जीत ली थी। तो आप लोग याद रखिएगा कि कौन से नंबर के हैं। देखो अगर पद क्रम की बात करूं मैं, किसकी बात करूं, पद क्रम की बात करें तो 21वें नंबर के व्यक्ति हैं, सॉरी 21वें नंबर के मुख्यमंत्री है पद क्रम। और यदि व्यक्ति क्रम में बात करूं मैं तो व्यक्ति क्रम में आप लोग याद रखिएगा कि ये आठवें नंबर के चीफ मिनिस्टर हैं। कौन से नंबर के? आठवें नंबर के चीफ मिनिस्टर हैं। यहां की पहली महिला चीफ मिनिस्टर थी जानकी रामचंद्रन, इस बात को भी आप याद रखिएगा। जयललिता जी भी यहाँ की चीफ मिनिस्टर रह चुकी हैं, तो यहाँ की पहली महिला चीफ मिनिस्टर थी जानकी रामचंद्रन। अब आपसे आता हूं कुछ और इंपॉर्टेंट सवाल। जो आज आपको तमिलनाडु दिखता है, यही पहले मद्रास हुआ करता था। क्या हुआ करता था? मद्रास। तो यहां से सवाल बनता है कि मद्रास का नाम परिवर्तित करके तमिलनाडु कब किया गया, तो आप लिखिएगा कि उन्नीस में इसका नाम परिवर्तित हुआ और मद्रास पड़ गया, ठीक है। उन्नीस सौ उनहत्तर में इसका नाम परिवर्तित हुआ और मद्रास से तमिलनाडु हो गया। यदि मैं बात आप लोगों से करूं यहां पर, तो आपका यहां का जो हाई कोर्ट है उसको हम अभी भी मद्रास हाई कोर्ट के नाम से ही जानते हैं, है ना। और ये आपका चेन्नई में है। कहां पर है? चेन्नई में। इसकी स्थापना की बात करें तो अठारह सौ बासठ में इस मद्रास हाई कोर्ट की स्थापना हुई थी मेरे भाइयों, जो कि अपने आप में बड़ा महत्वपूर्ण है। अठारह सौ बासठ में इस मद्रास हाई कोर्ट की स्थापना हुई थी, इस बात को आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। चलेगा, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? राइट आंसर हो जाएगा आठवें मुख्यमंत्री हैं यहाँ के। अगर मैं यहाँ के गवर्नर आपसे पूछ लूं फिर आप बता पाएंगे यहाँ के गवर्नर कौन है, ठीक है। चलेगा, अगले सवाल पर आ जाता हूं। अगला सवाल कह रहा है कि बारदोली सत्याग्रह किस भारतीय नेता से जुड़ा हुआ है? बारदोली आंदोलन, बारदोली आंदोलन क्या था कि यहाँ के जो अंग्रेज थे वो यहाँ के किसानों को, बारदोली के किसानों को परेशान कर रहे थे। बारदोली के किसानों को परेशान कर रहे थे। परेशान मतलब कैसे? कर की दर बहुत बढ़ा दी थी किसानों के ऊपर, कर की दर बहुत बढ़ा दी थी, अंधाधुंध कर बढ़ा दिया था अंग्रेजों ने। अब किसान परेशान थे कि कर दें कि अपना पेट पालें। तो यहाँ के लोगों ने मदद ली सरदार वल्लभ भाई पटेल की। सरदार वल्लभ भाई पटेल जिनकी कल जयंती थी, इकतीस अक्टूबर को इनकी जयंती होती है, है ना, इकतीस अक्टूबर को इनकी जयंती होती है। इनके जन्म दिवस को भारत में एकता दिवस के रूप में मनाते हैं। किसके दिवस में? एकता दिवस के रूप में मनाते हैं। इस बात को आप याद रखिएगा। कल मोदी जी आपने देखा भी होगा कि केवड़िया में थे, क्योंकि कल इकतीस था, इकतीस तारीख थी, तो केवड़िया में कल थे जहां पर स्टैचू ऑफ यूनिटी लगा है। केवड़िया में ही तो लगा है स्टैचू ऑफ यूनिटी, जहां से नर्मदा नदी थोड़ी दूर पे बहती है। तो इस बात को भी आप याद रखेंगे। तो अब मैंने क्या पूछा है कि बारदोली, तो बारदोली किससे संबंधित है? वल्लभ भाई पटेल से। मैंने वल्लभ भाई पटेल इसलिए कहा क्योंकि बारदोली आंदोलन के जुड़ने से पहले वो सरदार नहीं थे। बारदोली आंदोलन की सफलता के बाद यहाँ के महिला और पुरुषों ने अपनी खुशी से इनको सरदार कहा, कहा कि हमारा एक ही सरदार है वल्लभ भाई पटेल। तो उसके बाद ये सरदार वल्लभ भाई पटेल हो गए। इस बात को आप याद रखिएगा। सरदार वल्लभ भाई पटेल को भारत में बिस्मार्क कहा जाता है क्योंकि भारत का इन्होंने एकीकरण कहा किया। भारत के पहले गृह मंत्री हैं, इस बात को भी आप याद रखिएगा। भारत के प्रथम गृह मंत्री है ना, भारत के पहले उप प्रधानमंत्री भी इनको माना जाता है, मतलब कहा जाता है। इस बात को आप याद रखिएगा, ठीक है। तो आप लोग इन चीजों को भी याद रखना कि भारत का बिस्मार्क हम लोग किसे कहते हैं, गृह मंत्री भारत के पहले कौन थे, भारत के पहले उप प्रधानमंत्री कौन थे, तो इन चीजों को भी आप याद रखना। इनके जन्म दिवस को एकता दिवस के रूप में मनाते हैं। इनका जो स्टैचू है वो केवड़िया में है, गुजरात केवड़िया में, और बारदोली भी आपका गुजरात में ही है, इस बात को आप याद रखेंगे। और बारदोली में ही इनको सरदार की उपाधि से नवाजा गया था, है ना, सरदार की उपाधि से। इनको लौह पुरुष भी कहा जाता है, तो सरदार की उपाधि से या इनको लौह पुरुष की उपाधि भी दी गई है भारत में, इस बात को आप याद रखेंगे। चलेगा, अगले सवाल पर आ जाता हूं मैं।
अगला प्रश्न है आपके सामने, क्या कह रहा है कि फिरोज शाह तुगलक का जो मकबरा है, अब फिरोज शाह तुगलक को आप लोग जानते हैं कि तुगलक मतलब ये तुगलक वंश का शासक था, एकदम सही है। और तुगलक वंश के शासक के रूप में फिरोज शाह तुगलक ने तेरह सौ इक्यावन से लेकर तेरह सौ अठासी तक शासन किया दिल्ली सल्तनत पर, है ना, याद रखिएगा। दिल्ली सल्तनत पर इसने शासन कब तक, कब से कब तक किया, तो याद रखेंगे आपका तेरह सौ इक्यावन से लेकर तेरह सौ अट्ठासी तक। इसने कई शहरों को बसाया, जैसे आपका जौनपुर है, जैसे आपका फिरोजाबाद है, हिसार है, कई शहरों को इसने स्थापित किया, बसाया। इसका खुद का मकबरा तेरह सौ अट्ठासी में इसकी मृत्यु हो जाती है। तेरह सौ नौ में इसका जन्म हुआ था, इस बात को आप याद रखिएगा। तेरह सौ नौ में लगभग बयालीस साल की उम्र में ये इस पद पर बैठा था, जब इसके बड़े भाई, जो आपका बड़ा भाई कौन था, है, जौना खां, गयासुद्दीन तुगलक के नाम से जो, सॉरी हाँ हाँ मोहम्मद बिन तुगलक, कई सारे शहरों को बसाया इसने। मैंने कहा कि जौनपुर सबसे ज्यादा पूछा जाता है, जौनपुर को भारत का सिराज कहा जाता है, है ना, भारत का सिराज, सिराज मतलब भारत का ताज, सिर, सिर सबसे सम्माननीय होता है किसी भी व्यक्ति का, है ना। तो जौना खां जो इसका बड़ा भाई था, चलेगा। तो अगले सवाल पर आ जाते हैं। तो अब आपसे पूछा, पूछ रहा है कि फिरोज शाह तुगलक का मकबरा, तो फिरोज शाह तुगलक का मकबरा मुझे किसी ने बताया ही नहीं, आंसर होगा दिल्ली में है। कहां पर है बेटा? दिल्ली में फिरोज शाह तुगलक का मकबरा है। अगले सवाल पर आ जाता हूं मैं आप लोगों के साथ, दिल्ली आपका एकदम सही हो जाएगा। अगला है, कह रहा है सत्य शोधक समाज की स्थापना इनमें से किसने की थी? क्या पूछ रहा है? सत्य शोधक समाज की स्थापना ज्योतिबा राव फूले ने, बी आर अंबेडकर ने। सत्य शोधक समाज मतलब एक ऐसा समाज जो सत्य की खोज में, अर्थात इस, इस जो संगठन था इसका काम था कि जो दलित और वंचित लोग थे इनको अधिकार दिलाना समाज में, है ना, इनको समाज में अधिकार दिलाना जो दलित और वंचित थे इसका काम था। इस बात को आप याद रखेंगे। तो सत्य शोधक समाज की स्थापना जो हुई थी वो अठारह सौ तिहत्तर में हुई थी और अठारह सौ तिहत्तर में किसके द्वारा की गई? एक व्यक्ति थे जिनका नाम था ज्योतिबा राव फूले। क्या नाम था? ज्योतिबा राव फूले, जिन्हें दलितों के उत्थान के लिए याद किया जाता है। इन्होंने इसकी स्थापना पुणे में की थी। कहां पर? पुणे अर्थात महाराष्ट्र में की थी। इस बात को याद रखिए। इन्होंने एक पुस्तक भी लिखी थी अठारह सौ तिहत्तर में जिसको गुलामगिरी कहा जाता है, ठीक है। तो अठारह सौ तिहत्तर में एक पुस्तक लिखी थी इन्होंने जिसको गुलामगिरी कहा जाता है। इस बात को भी आप याद रखेंगे। तो आपको कोई दिक्कत यहां तक? एक और इन्होंने पुस्तक लिखी थी सत्य शोध, सत्य शोध जो कि अठारह सौ सतासी में प्रकाशित हुई थी। तो इन सब बातों को याद रखते हुए सत्य शोधक समाज की स्थापना ज्योतिबा राव फूले के द्वारा की गई थी और पुणे में की गई थी। गुलामगिरी इन्हीं की पुस्तक थी जो कि इन्होंने अठारह सौ तिहत्तर में लिखी थी। कोई दिक्कत आपको यहां तक नहीं होगी। अगले सवाल पर आ जाते हैं। अगला सवाल कह रहा है कि संशोधन, कौन सा संशोधन है ना, मतदान की आयु को इक्कीस वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर देता है? कौन से संशोधन के माध्यम से भारत में मतदान की, हाँ सावित्रीबाई फुले को भारत में पहली महिला अध्यापिका कहा जाता है। वो टीचर थी, पढ़ाती थी बालिकाओं को, तो उनको भारत की पहली महिला अध्यापिका कहा जाता है, जो इनकी पत्नी थी सावित्रीबाई फुले। इस बात को भी आप याद रखेंगे, है ना। तो आपका पूछा गया कौन से संशोधन ने मतदान की आयु 21 से घटाकर 18 कर दी थी? इकसठवां, पच्चीसवां। पहले भारत में क्या होता था कि जो 21 है ना, जो 21 साल का व्यक्ति होगा उसी को हम समझदार मानते थे, उसी को हम मानते थे कि यही व्यक्ति अपनी सरकार चुन सकता है, अर्थात यही व्यक्ति वोट दे सकता है। उससे छोटा जो है उसको हम नहीं मानते थे कि इससे सरकार का कुछ ज्ञान होगा। लेकिन जैसे जैसे भारत में साक्षरता बढ़ी, जैसे जैसे लोगों को ये पता लगा कि लोकतंत्र क्या होता है, वोट क्या होता है, तो हमने इसको घटा दिया और फिर इसको 18 वर्ष कर दिया। कितना कर दिया? 18 वर्ष। तो आप याद रखिएगा ये हमारा इकसठवां संविधान संशोधन था 1988 में, है ना। ये हमारा इकसठवां संविधान संशोधन था जिससे हमने मतदान की आयु को घटाकर क्या कर दिया, 21 से 18 वर्ष कर दिया। इस बात को आप याद रखेंगे, ठीक है। बच्चा कह रहा है बयालीसवां संविधान संशोधन, गजब आदमी हो यार, है ना। इकसठवां संविधान संशोधन आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न कह रहा है आपसे, कह रहा है कुचिपुड़ी भारत के किस राज्य से संबंधित है? एक आपका यहाँ नृत्य है जिसका नाम है कुचिपुड़ी, तो पूछ रहा है कुचिपुड़ी भारत के किस राज्य से संबंधित है? आंध्र प्रदेश से है, महाराष्ट्र से है, झारखंड या फिर छत्तीसगढ़ से है। तो कुचिपुड़ी आपका एक नृत्य होता है, क्या होता है? आपका एक नृत्य होता है। तो आपको बताना एक नृत्य होता है अर्थात एक डांस फॉर्म है। तो आपको बताना ये आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, झारखंड या छत्तीसगढ़ कहाँ से है। तो कुचिपुड़ी आप लोग याद रखिएगा कि ये आपका आंध्र प्रदेश से संबंधित है, है ना। कुचिपुड़ी आपका बेटा कहाँ से संबंधित है? आंध्र आंध्र प्रदेश से। आंध्र प्रदेश में इसका कुचिपुड़ी नाम इसलिए पड़ा क्योंकि शुरुआत में ये गांव था कुचेलापुरम। क्या नाम था? एक गांव था, है ना, एक गांव था जिसका नाम था कुचेलापुरम। तो कुचेलापुरम में, है ना, याद रखेंगे आप सभी साथी मेरे विद्यार्थी, कुचेलापुरम में आपके क्या होता था, इस इस नृत्य को किया जाता था। धीरे धीरे इसकी पहचान बढ़ी और पूरे आंध्र प्रदेश में फैल गया। तो कुचेलापुरम में है। आंध्र प्रदेश की यदि बात करूं तो यहाँ पर जो लोकसभा सीटों की संख्या है बेटा वो कितनी है? तो लोकसभा सीटों की संख्या आप याद रखिएगा 25 है। यहाँ पर कितनी है? 25 लोकसभा की सीटें यहाँ पर, है ना। और याद रखिएगा कि जो आंध्र प्रदेश है उसकी राजधानी आपकी कौन सी है? अमरावती इसकी राजधानी है। और अमरावती में ही इसका हाई, हाई कोर्ट है, अर्थात उच्च न्यायालय भी इसका अमरावती में ही है। आप याद रखिएगा कि यहाँ के जो सीएम हैं, यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं वो है जगन मोहन रेड्डी। कौन है? जगन मोहन रेड्डी पुराने कांग्रेसी हैं, लेकिन कांग्रेस से अलग जाके इन्होंने कहा कि कांग्रेस में मेरी बात सुनी नहीं जाती, तो कांग्रेस से विदा होकर इन्होंने एक नई पार्टी वाईएसआर कांग्रेस बना दी और अभी ये उसके मुख्यमंत्री हैं। इस आप अब इस बात को याद रखेंगे।
हाँ जी भाई, अगले सवाल पर आ जाते हैं। अगला सवाल है आपके सामने, कह रहा है कि टिहरी बांध किन नदियों का के संगम पर स्थित है। बहुत बढ़िया सवाल है। कह रहा है टिहरी बांध ये उत्तराखंड में और दुनिया का चौथा सबसे ऊंचा बांध माना जाता है। तो आपको बताना है कि टिहरी बांध किन नदियों के संगम पर स्थित है। भागीरथी, भागीरथी और अलकनंदा, या भागीरथी और भीलांगना, अलकनंदा और बाणगंगा, बनास और खारी। तो आपको इस क्वेश्चन का आंसर करना है। फटाफट से आप इस प्रश्न का आंसर आप लोग कर दीजिए भैया कि जो टिहरी बांध है आंध्र प्रदेश में है, टिहरी बांध जो आपका है, है ना, वो कौन सी नदी पर है। आप सभी साथियों से निवेदन है कि क्लास को लाइक ज़रूर करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे। और उससे भी इंपॉर्टेंट आपको मैं बता देता हूं, उससे भी महत्वपूर्ण मैं आपको बता देता हूं कि आप सभी साथी ये सिर्फ और सिर्फ कल तक और है, अभी जो बालक रह गया है वो आप सभी लोग कल, है ना, ये समय समाप्त होने से पहले आप लोग उसके साथ जुड़ जाओ, इसे परचेज कर लो आप सभी साथी। कल तक और आपको ये विशेष ऑफर पर मिलेगा, उसके बाद ये महंगा हो जाना है। तो आप लोग, क्योंकि इस बार अच्छा मौका है, हालांकि कंपटीशन भी इस बार ज़्यादा होगी, क्योंकि इकतीस साल तक के अगर कोई S T, S C, S T का है तो इकतीस साल तक का भी आपके साथ बैठा है, अगर कोई ओबीसी का है तो वो उनतीस साल तक का बच्चा आपके साथ पेपर दे रहा है, जनरल के छब्बीस साल तक के बच्चे आपके साथ पेपर दे रहे हैं। तो कंपटीशन इस बार टफ है, है ना, बहुत मुश्किल है। तो आप लोग अपनी तैयारी को एक स्ट्रेटेजी के तहत थ्योरी वगैरह कंप्लीट करके आगे बढ़िएगा। तो आप लोग कुछ मतलब कल कल का मौका और है, आप सभी साथी इसको परचेज कर लेंगे, इसके साथ जुड़ जाएंगे। तो टिहरी बांध की यदि बात करें तो उत्तराखंड में आपका भागीरथी और भीलांगना नदी पर बना हुआ है। भागीरथी को आप अच्छे से जानते हैं, लेकिन भीलांगना को अगर मैं बताऊं तो ये गढ़वाल हिमा जो आपका उत्तराखंड का गढ़वाल हिस्सा है वहां पर बहती है और इसकी लंबाई खास नहीं है, अस्सी किलोमीटर की इसकी लंबाई है भीलांगना। और टिहरी में ये दोनों आपस में मिल जाती हैं, भागीरथी और भीलांगना, इस बात को आप याद रखिए। और इन्हीं दोनों नदियों पर आपका टिहरी बांध स्थित है उत्तराखंड में। अगले सवाल पर आ जाता हूं। कह रहा है कि निम्नलिखित में से एम एम पुंछी आयोग का गठन कब किया गया था। एम एम पुंछी का मतलब है बेटा, एम एम पुंछी मतलब मदन मोहन पुंछी, है ना, मदन मोहन पुंछी। तो मदन मोहन पुंछी पहले तो आपको ये पता होना चाहिए किससे संबंधित है। तो जैसे आपको पता है सरकारिया आयोग जो आपका है, क्या है, सरकारिया आयोग आपका केंद्र राज्य संबंधों से संबंधित है। वैसे ही आपका ये भी आपका एम एम पुंछी भी केंद्र राज्य संबंधों से संबंधित है, ठीक है। पुंछी भी आपका केंद्र राज्य संबंधों से ही संबंधित है, इस बात को आप याद रखिएगा। पुंछी आयोग की स्थापना सन दो हज़ार सात में की गई थी, दो हज़ार सात में, दो हज़ार सात में इस आयोग की स्थापना की गई थी। फटाफट से अगले सवाल पर चलता हूं। अगला प्रश्न आपसे कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक आर के नारायण, आर के नारायण भारत के एक प्रसिद्ध लेखक रहे हैं, तो आर के नारायण की पुस्तक कौन सी है? एंग्री रिवर है, रोड्स टू मसूरी है, स्वामी एंड फ्रेंड्स या द ब्लू अम्ब्रेला। तो आपको बताना है कि आर के नारायण ने इनमें से कौन सी पुस्तक लिखी है। बहुत बढ़िया सवाल है, मैं बोलते बोलते थक गया। हाँ, आप लोगों के लिए मेहनत देख रहे हो, लगातार चिल्लाना पड़ता है, मेरा गला वैसे आज सुबह से दर्द कर रहा था।
है ना? आप लोग बताओ। हाँ, आर के नारायण ने कौन सी पुस्तक लिखी है? इन्होंने कई पुस्तक लिखी है। द रामायण इन्होंने लिखी है, द महाभारत पुस्तक इन्होंने लिखी है, मालगुड़ी डेज इन्होंने लिखी है, है ना, मालगुड़ी डेज इन्होंने लिखी है। इसके साथ साथ द गाइड इन्होंने लिखी है, और एक पुस्तक जो कि आपकी स्वामी एंड फ्रेंड्स, ठीक है, स्वामी एंड फ्रेंड्स भी इन्हीं की है। मालगुड़ी डेज इसमें कहीं दिख रहा है आपको? हाँ, जो सिद्धू राजपूत बता रहे, मैंने आपको बता दिया the Ramayana, the Mahabharata, Malgudi days और द गाइड, ये चार अन्य पुस्तकें जो मैंने आपको बताई, और पांचवी एक यह स्वामी एंड फ्रेंड्स जो इन्होंने लिखी है। तो फिर से याद रखो, the Malgudi days, the Ramayana, the Mahabharata, the guide and Swami and friends R K Narayan के द्वारा लिखी गई पुस्तक है। अगले क्वेश्चन पर, कौन सा हिंदू धर्म का मंदिर भारत में नहीं है? सोमनाथ का मंदिर, लिंगराज का मंदिर, मीनाक्षी मंदिर या फिर अंकोर वाट का मंदिर? बहुत बढ़िया सवाल आप लोगों के सामने है कि इनमें से कौन सा मंदिर, ये हिंदू धर्म से संबंधित मंदिर हैं आपके, इनमें से कौन सा मंदिर भारत में स्थित नहीं है? अंकोर वाट, लिंगराज आप सब जानते हैं, लिंगराज हो चाहे सोमनाथ हो और चाहे मीनाक्षी हो, ये सब मंदिर आपके भारत में स्थित हैं। लेकिन एक मंदिर जिसको हम अंकोर वाट का मंदिर कहते हैं, ये कंबोडिया में स्थित है। कहाँ पर है? कंबोडिया में स्थित है। ये विश्व का प्रथम हिंदू, विश्व का प्रसिद्ध हिंदू मंदिर है, इस बात को आप याद रखिएगा, ठीक है। विश्व का प्रसिद्ध हिंदू मंदिर है, विश्व स्तर पर इसकी पहचान है। तो अंकोर वाट का मंदिर जो आपका है, हालाँकि खास तौर पर ये भगवान विष्णु को समर्पित है और ये कंबोडिया में स्थित है, इस बात को आप याद रखेंगे। अगले सवाल पर आ जाता हूं। अगला कह रहा है खेल और उनके बीच संबंधित ट्रॉफियां या कप के गलत संयोजन का चयन कीजिए। आगा खां कप हॉकी, कूच बिहार या कूच बिहार, है ना, कूच बिहार जो आपका ट्रॉफी फुटबॉल है, अमृत दीवान कप बैडमिंटन या देवधर ट्रॉफी क्रिकेट। तो इसमें से कौन सा आपका ठीक मिलान नहीं खा रहा है, इनमें से कौन सा आपका सही नहीं मिल रहा है? तो फटाफट से इस प्रश्न का आंसर दे दीजिए। जो आपका सही नहीं मिल रहा है उसको बता दीजिए। देखो आगा खां कप की अगर बात करें तो हॉकी है, कूच बिहार आपका फुटबॉल नहीं होता, कूच बिहार आपका क्रिकेट होता है। क्या होता है आपका? क्रिकेट में भारत के कई सारे संबंध हैं, जैसे ईरानी ट्रॉफी है, रणजी ट्रॉफी है, देवधर ट्रॉफी है, है ना, देवधर ट्रॉफी है, विजय हजारे ट्रॉफी है। तो कई ट्रॉफी है भारत में जो आपकी क्रिकेट से संबंधित हैं। लेकिन कूच बिहार भी क्रिकेट की है, फुटबॉल की नहीं है, इस बात को आप याद रखिएगा। फुटबॉल की आपकी नहीं है। अगर फुटबॉल की बात करूं तो फुटबॉल में आपका डूरंड है, है ना, आपका रोवर्स कप है, आपका डूरंड कप है, आपकी संतोष ट्रॉफी है, आपकी कोलंबो ट्रॉफी है, ये फुटबॉल के हैं, है ना। तो आपका कूच बिहार बाकी ये सही है, अमृत दीवान बैडमिंटन और देवधर ट्रॉफी आपका क्या हो जाएगा, है ना भैया, देवधर क्रिकेट। श्रीलंकाई मुद्रा का कोड क्या है? जैसे आप सब जानते हैं कि जो इंडियन मुद्रा है, है ना, आपके अकाउंट से जब पैसे कटते होंगे तो लिख के आता होगा I N R nine thousand, ठीक है, या टेन थाउजेंड। तो भारत की मुद्रा का कोड क्या है? I N R है। क्या है बेटा? I N R Bharat की मुद्रा का कोड है, कोड है। उसी प्रकार से श्रीलंका की मुद्रा का कोड क्या है? आपसे पूछ रहा है कि श्रीलंका की मुद्रा का कोड क्या है। फटाफट से इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कर दीजिए। कुछ विद्यार्थी यहाँ पर एस आर डी बता रहे हैं, हालाँकि एस आर डी भी हुआ होता है, लेकिन यहाँ की जो रिजर्व बैंक है उससे प्रमाणित आपका एस आर डी नहीं है, उससे प्रमाणित आपका एल के आर है, है ना, एल के आर. तो आपकी यहाँ की जो मुद्रा है श्रीलंका की मुद्रा, उसमें हम एल के आर को ज़्यादा ठीक मानते हैं। एल के आर ऑफिशियल है, स्टैंडर्ड है, जबकि एस आर डी भी है लेकिन प्रमाणित नहीं है। तो आपका क्या हो जाएगा? एल के आर. अगले सवाल पर आ जाते हैं। प्रथम भारतीय उपग्रह आर्यभट्ट को किस वर्ष प्रक्षेपित किया गया था? प्रक्षेपित का मतलब है लॉन्च करना। लॉन्च मतलब वो जो पृथ्वी की ऑर्बिट वाली कक्षा है वहां पर पहुंचा देना, मतलब उपग्रह को उपग्रह की जगह पहुंचा देना प्रक्षेपण होता है। तो आपको बताना है प्रथम भारतीय उपग्रह आर्यभट्ट को किस वर्ष प्रक्षेपित किया गया था? तो कोई बताएगा? तो भारत का पहला जो था आर्यभट्ट, इसको किस वर्ष? तो राइट आंसर हो जाएगा आर्यभट्ट को 1975 में। इस समय समय था इंदिरा गांधी जी का। इंदिरा गांधी जी उस समय देश की पीएम थी, तो 1975 में आर्यभट्ट को है ना बनाया गया। बनाया किसने था? इसरो ने बनाया था। इसरो की स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर को 15 अगस्त को हुई, लेकिन उस समय इसरो के पास सैटेलाइट बनाने की तकनीकी थी, लेकिन उसको लॉन्च करने की तकनीकी इसरो के पास नहीं थी। आज के समय में दुनिया के प्रमुख जो लॉन्चिंग इंस्टीट्यूशन है, लॉन्चिंग ऑर्गेनाइजेशन है, उसमें गिना जाता है इसरो को। दुनिया में बहुत सारे देश भारत के इसरो को पसंद करते हैं अपने सैटेलाइट लॉन्च करवाने के लिए। बहुत कम सालों में भारत के इसरो ने जो उड़ान भरी है वो काबिल तारीफ है, लेकिन 1975 में हम खुद से अपना लॉन्च नहीं कर पाए थे। याद रखिएगा कि इसको हमने रूस की सहायता से लॉन्च किया था। किसकी सहायता से? इसको हमने रूस की सहायता से लॉन्च किया था। तो आपसे अगर पूछा जाए कि भारत का पहला जो था, क्या था, पहला सैटेलाइट था, उसको हमने किसकी सहायता से लॉन्च किया? तो रूस की सहायता से लॉन्च किया। और कौन सा था? इसरो था। इसरो को कब लॉन्च किया गया? 1975 को किया गया, है ना। और बना, बनाया किसने था? तो बनाया इसरो ने था। इस बात को आप याद रखिएगा। इसरो की स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर को हुई थी। अगले सवाल पर आ जाता हूं मैं। अगला, विश्व संस्कृत दिवस हिंदू कैलेंडर के श्रावण महीने के किस तिथि को मनाया जाता है? हिंदू कैलेंडर के श्रावण महीने के किस तिथि को विश्व संस्कृत दिवस मनाया जाता है? तो आप लोग बता दीजिए। विश्व संस्कृत दिवस आपका हिंदू कैलेंडर, आप सब जानते हैं कि जिस दिन हमारा रक्षाबंधन का त्योहार होता है ना, उस दिन एक त्योहार और होता है, उस दिन एक दिवस होता है, इसे विश्व संस्कृत दिवस कहते हैं। तो रक्षा रक्षाबंधन का जो त्यौहार है वो श्रावण महीने की पूर्णिमा को मनाया जाता है, तो उसी दिन आपका विश्व संस्कृत दिवस भी होता है। इसको लिख लेंगे कॉपी पर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको आज आसान लग रही हैं चीज़ें, लेकिन ये बहुत महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। अगले सवाल पर आ जाते हैं। अगला सवाल पे आने से पहले मैं एक बार फिर से बताना चाहूँगा, आप सभी साथियों से निवेदन है, किसी ने भी क्लास को लाइक नहीं किया, बताओ। अब लाइक करने में तुम्हारे पैसे लगते हैं, और मैं सच बता रहा हूँ, आप में से 100-200 ऐसे होंगे जिन्होंने चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया होगा। फिर कहते हैं कि सर हमारा नोटिफिकेशन नहीं आता। नोटिफिकेशन कहाँ से आएगा? बेल आइकन प्रेस करो, सब्सक्राइब करके चैनल को। और आपको बता दूं कि 2 नवंबर तक एक बार फिर से आपके एडमिशन यहाँ पर हो रहे हैं। 2 नवंबर अर्थात कल तक आप इसे कम कीमत पर परचेज कर सकते हैं, उसके बाद ये ऑब्वियस महंगा हो जाएगा, आप इस बात को याद रखिएगा। तो अभी आपको ये एक हज़ार रुपये में एसएससी जीडी का कोर्स दिया जा रहा है, या कोई भी आप खरीदेंगे तो वो एक हज़ार मतलब सेम टू सेम पुराने वाले रेट है। तो आप लोग कल से पहले ही इसको परचेज कर लीजिए भाई, समय समाप्त होने से पहले ही, ठीक है। हाँ, कोई ऐसा आपने नहीं किया ना, गलत बात है भाई, गलत बात है, हाँ तो कर लेना। आगे आ जाता हूँ, इसमें फायदे क्या क्या हैं आपको। इसमें 10 मॉक टेस्ट मिलेंगे, 400 प्लस लाइव आवर्स क्लासेस। आपके पास 60 दिन हैं भी अभी, और इन 60 दिनों में आप 6-7 घंटे निकाल के बढ़िया से पढ़ते हैं तो अच्छी तैयारी, कंप्लीट तैयारी आपकी हो जाएगी, एक मस्त तैयारी। आप बात को समझ रहे हैं ना। उसी प्रकार आपको इसमें मॉक टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है ताकि अपनी स्पीड को आप मेंटेन कर पाए, है ना। उसी प्रकार से आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी आपको क्विज की फॉर्मेट में यहां पर मिल जाएंगे। करंट अफेयर में अगर कोई दिक्कत होती है तो करंट अफेयर की क्वेश्चन आपको 2500 क्वेश्चन और मैगजीन आपको मिल जाएगी। लाइव फाउंडेशन क्लासेस तो आपने देख ही ली होंगी, खैर 400 प्लस मतलब हर क्लास की आपको पीडीएफ, बोर्ड पीडीएफ आपकी क्लास के नीचे तुरंत होगी, और प्रैक्टिस के क्विज आपको अब Exampur ऑफिशियल एप्लीकेशन दे ही रहा है। हाँ जी भैया दे ही रहा है, तो आप लोग इसके साथ अवश्य जुड़ जाओ। टीम आपको पता है, ये आप टीम की <laughs> टीम है आपकी, दर्शन कर लीजिए आप टीम के, ठीक है। सारे के सारे धुरंधर हैं, एक से एक बढ़ के, जबरदस्त लोग इसमें पढ़ा रहे हैं। तो बाकी आप सभी से मैं यही कहूँगा कि अगर आप कॉम्बो लेना चाहते हैं तो भी आपका सेम प्राइस पर है, और अगर आप सभी साथी लेना चाहते नहीं है, ले लीजिए आज। आपका टीचर आपसे कह रहा है, कुछ उसमें फायदा होगा तभी कह रहा है। आप लोगों की थ्योरी अच्छी हो जाएगी, गणित से, रीजनिंग से, आप हिंदी से लेकर सब कुछ आपको एक एक चीज़ क्लियर हो जाएंगे, ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो, है ना। तो आप लोग इसके साथ जुड़ जाएंगे आप सभी साथी। बाकी आ, हाँ, बाकी हमारी मुलाकात होगी आपसे अब कल, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखेंगे। आपको एक बात और बता देता हूं कि अगर कोई भाई बहन आप में से ऐसा है जो कानपुर या इसके आसपास रहता है, तो कानपुर या आसपास अगर रहता है तो 6 तारीख को सुबह 10 बजे, 6 नवंबर को सुबह 10 बजे, उस दिन संडे है, बस एक डेढ़ दो घंटे का समय निकाल लेना और आप लोग आ जाना।
खाने पीने का भी इंतजाम हल्का फुल्का तो करा ही देंगे, है ना। ऐसा नहीं है कि प्रॉपर आपको खाना पीना लंच डिनर सब करा देंगे, लेकिन फिर भी नाश्ते पानी का हो जाएगा, परेशान मत होइए। आपको पढ़ा रहा है कि नहीं सर मैं तो खा पी के आऊँगा, हाँ तो ऐसे ही आ जाइए, नाश्ता पानी आपको मिल जाएगा, पानी भी मिल जाएगा, कुछ समोसा टाइप भी मिल सकता है। तो आप लोग आ जाइए सुबह कानपुर दस बजे। आपको एड्रेस पता है, नहीं पता है तो मैं बता देता हूँ। गीता नगर क्रॉसिंग है आपकी एक, है ना, जहाँ से रेलवे लाइन जाती है, उसके बगल में एक पार्क है गीता पार्क, तो वहीं पार्क में हम लोग आपको मिलेंगे। आप इस बात का भी विशेष ख्याल रखिए। तो आपसे मुलाकात हमारी सबकी, न केवल मेरी बल्कि विवेक सर से लेकर पूरी टीम की, ये जो आपने टीम देखी ना, सारी की सारी टीम आपको वहाँ मिलने वाली है कल कान, मतलब छः तारीख को कानपुर में। तो आप सभी साथी कानपुर में ज़रूर मिलिएगा। हाँ, इलाहाबाद, इलाहाबाद तो आते ही रहते हैं, बिहार भी आएंगे कभी। शुक्रिया। हाँ, खाना मिलेगा, हल्का फुल्का ज़रूर मिलेगा, ऐसा खाना जो आपको नुकसान ना करे, आपका पेट ना खराब करे। सर मोमोस होगा क्या? हाँ मोमोस भी चलो मैं बना दूंगा, फिर तुम खा लेना। शुक्रिया, thank you, जय हिंद, जय भारत, thank you.